Welcome to edujosh. edujosh में आप सभी लोगों का स्वागत है। दोस्तों आज 15 दिसंबर को आरआरबी यानी रेलवे के एग्ज़ाम शुरू हो चुके हैं। तो 15 दिसंबर को रेलवे के आरआरबी डिपार्टमेंट के जो मिनिस्ट्रियल आइसोलेटेड कैटेगरी है इसका एग्ज़ाम हुआ है, ठीक है। तो आरआरबी ने सबसे पहले मिनिस्ट्रियल आइसोलेटेड कैटेगरी के जो एग्ज़ाम लिए हैं, तो आज 15 दिसंबर को पहले शिफ्ट में जो एग्ज़ाम हुआ उसके क्वेश्चंस हमारे पास आए हैं। ये सारे क्वेश्चंस 100% जेन्युइन है, ऑथेंटिक हैं, जो एग्ज़ाम में पूछे गए हैं। कुछ भाषा में परिवर्तन हो सकता है क्योंकि हर किसी को पूरा एग्जैक्ट क्वेश्चन जो है वो याद नहीं रहता, तो जिस तरह से कमेंट आया उसके हिसाब से क्वेश्चंस को ठीक करने की कोशिश की गई है। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा और अगर आपको कोई भी क्वेश्चंस याद रहता है तो आप हमें ज़रूर कमेंट करके बताएं। आप हमारा एंड्रॉयड ऐप भी गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं। आने वाले कुछ दिनों में आपको इसका जो लेटेस्ट अपडेट है वो मिल जाएगा, जहां पर जो भी परेशानी अभी हो रही है वो सब ठीक हो जाएगी। जो लोग चैनल से पहली बार जुड़ रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, साथ में बेल आइकन को प्रेस करके इसे एक्टिवेट कर लें ताकि आने वाले जो रेलवे के एग्जाम है उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। देखिए सबसे पहले जो क्वेश्चंस हम लोग देखेंगे वो साइंस के कुछ क्वेश्चंस भी हैं। जैसे कि एक क्वेश्चन है, कौन सी धातु ठंडे या गर्म जल के साथ अभिक्रिया नहीं करती? तो देखिए ऐसे कई सारे धातु हैं, जैसे कि सोना है, चांदी है, तांबा है या फिर जस्ता है। इस तरह के कई ऐसे धातु हैं जो ठंडे या गर्म जल के साथ अभिक्रिया नहीं करते। तो ये क्वेश्चन डिपेंड करता है कि ऑप्शन क्या था, ठीक है। अगर वहाँ पर देखिए कई एक लोगों ने बताया कि मैग्नीशियम ऑप्शन में था, तो अगर देखिए अगर मैग्नीशियम ऑप्शन में था तो मैग्नीशियम जो है आ, ठंडे जल के साथ तो अभिक्रिया नहीं करता है, लेकिन गर्म जल के साथ अभिक्रिया करता है। तो इसलिए आपको ये याद रखना होगा कि इस तरह के क्वेश्चन जब तक पूरे ऑप्शन नहीं आएंगे उस क्वेश्चन को हम लोग नहीं कर पाएंगे। यहाँ पर एक क्वेश्चन था, बल का एसआई मात्रक पूछा गया है। तो इस तरह से जितने भी एसआई यूनिट हैं वो आपको याद करना होगा। आप सभी एसआई यूनिट को पढ़ लीजिए। बल का एसआई मात्रक जो है वो न्यूटन होता है। बहुत ही आसान सा सवाल था ये। देखिए अगला सवाल पूछा गया, कर्क रेखा कहाँ से गुजरती है? तो भारत में कर्क रेखा 8 राज्यों से होकर गुजरती है। इन 8 नामों को आप इस तरह से याद रख सकते हैं। मित्र पर गमछा झार, ठीक है, गमछा झार। तो ये अगर आप याद रखते हैं तो इस ट्रिक से आप आसान करेंगे। मी से क्या हो जाएगा? मिजोरम, ठीक है। इसके बाद हो गया त्र, त्र से क्या होगा? त्रिपुरा। इसके बाद है प, प से पश्चिम बंगाल, और र है यहाँ पर तो र से राजस्थान, और उसके बाद है मित्र पर हो गया गमछा, ग से हो गया आपका गुजरात, म हो गया यहाँ पर मध्य प्रदेश, छ हो गया छत्तीसगढ़, झार हो गया यहाँ पर झारखंड, ठीक है।
तो मित्र में मिजोरम सबसे पहले हुआ। तो इस तरह से आप इन आठों राज्य को जो है याद रख सकते हैं। मित्र पर गमछा झार, ये एक ट्रिक है जो आप लोगों ने कई जगह पढ़ी होगी। तो इस ट्रिक के माध्यम से आप कर्क रेखा भारत में कहाँ कहाँ यानी किस राज्यों से गुजरती है ये आप याद रख सकते हैं। अब वहाँ पर ऑप्शन इस तरह से होगा कि इसमें से कोई एक ऑप्शन होगा जो बिल्कुल उस ऑप्शन में होगा और तीन ऐसे ऑप्शन होंगे जो वहाँ पर नहीं होंगे। या फिर सवाल इस तरह से भी पूछा गया होगा कि भारत में कर्क रेखा कहाँ से नहीं गुजरती है और उसमें तीन ऑप्शन ऐसा होगा जहाँ से कर्क रेखा गुजर रही होगी और एक राज्य ऐसा होगा जहाँ से नहीं गुजरती होगी। अब यहाँ पर अगला प्रश्न है, गहिरमाथा समुद्री वन्यजीव अभयारण्य किसके संरक्षण से संबंधित है? ठीक है, तो ये देखिए समुद्री कछुआ, समुद्री कछुआ जो है इससे संबंधित है, आपको याद रखना होगा, ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। जब कोई गतिशील बस अचानक, बस या कार है तो बस या कार अचानक रुकती है तो आप आगे की ओर झुक जाते हैं, या चलती हुई ब-, चलती हुई बस तो रुकेगी तो अचानक आप आगे की तरफ झुकेंगे, या फिर रुकी हुई बस जब अचानक चलती है तब भी जो है हमें, अ, झटका महसूस होता है। तो ये क्यों होता है? ये जड़त्व के कारण होता है। ठीक है, ये सवाल था, साइंस का ये क्वेश्चन था। इसके बाद है 1793 का अस्थाई बंदोबस्त किसके समय में हुआ था? 1793 का जो अस्थाई बंदोबस्त था ये लॉर्ड कॉर्नवालिस के सम-, समय में हुआ था। इसके बाद क्वेश्चन पूछा गया था 2023 एएफसी एशियन कप कहाँ पर होगा? तो देखिए 2023 का एएफसी एशियन कप जो है ये चीन में आयोजित होगा और ये यानी चीन इसको होस्ट करेगा। तो ये इस क्वेश्चन में, ये क्वेश्चन भी पूछा गया था। इसके बाद असहयोग आंदोलन की शुरुआत जो है वो कब हुई थी? तो असहयोग आंदोलन शुरू किया गया था 1920 ईस्वी में। ठीक है, इसके बाद क्वेश्चन पूछा गया है वो यहाँ पर हिस्ट्री से जो है ना मॉडर्न हिस्ट्री से ज़्यादा क्वेश्चन पूछे गए हैं, ये आपको याद रखना है। एक क्वेश्चन था संवाद कौमुदी, संवाद कौमुदी ये एक न्यूज़पेपर है। ठीक है, ये क्या है? एक न्यूज़पेपर है जिसके बारे में पूछा गया कि इसके संपादक कौन थे, तो राजा राम मोहन राय। इस तरह से महात्मा गांधी के जितने भी, महात्मा गांधी जितने भी न्यूज़पेपर के संपादक रहे वो आपको याद रखना पड़ेगा। इस तरह की जो भी महान हस्तियां हैं जो किसी न किसी न्यूज़पेपर यानी समाचार पत्र के संपादक रहे हैं तो उसको आपको याद रखना होगा। कुछ महत्वपूर्ण पुस्तकें हैं जो आपको याद रखना होगा। ये सभी आपके आने वाले आरआरबी एनटीपीसी का एग्जाम हो या ग्रुप डी का एग्जाम हो, इसमें आपको ये सभी टॉपिक जो है याद रखना होगा ताकि एग्जाम में क्वेश्चंस आप बेहतर से बेहतर कर सकें। अगला जो प्रश्न है, भारत के केरल राज्य में सबसे ज़्यादा थोरियम किस में पाया जाता है? आपको पता है कि संसार में सबसे ज़्यादा जो थोरियम है वो कहाँ पाया जाता है? केरल राज्य में। और इसीलिए यहाँ पर दिया गया है कि भारत के अंदर जो केरल राज्य में सबसे ज़्यादा थोरियम पाया जाता है वो किसके कारण पाया जाता है, किससे वो प्राप्त होता है, यानी उसका स्रोत पूछा गया है। ऑप्शन में मोनोजाइट था और मोनोजाइट वहाँ पर राइट आंसर होगा। ठीक है, मोनोजाइट जो है ये एक प्रकार का, अ, अयस्क है जिससे थोरियम को प्राप्त किया जाता है। ठीक है, इसके बाद यहाँ पर देखिए, किस रोग को टीकाकरण से नहीं रोका जा सकता है, ये सवाल पूछा गया है कि किस रोग को टीकाकरण से रोका नहीं जा सकता, और ऑप्शन में था खाज खुजली। तो देखिए इसके लिए अभी तक कोई ऐसा टीका नहीं बना है और इसको टीके से नहीं रोका जा सकता है। इसके बाद है, जंग से बचने के लिए लोहे के ऊपर किसकी परत चढ़ाई जाती है, यानी लोहे के ऊपर जंग से बचने के लिए जो लेप लगाया जाता है वो लेप किस चीज़ का होता है। तो हमने आपको कई बार बताया वो जिंक का यानी जस्ते का लेप होता है, जिसको हम लोग गैल्वनाइजेशन कहते हैं ना, तो वो जिसको गैल्वनीकरण कहते हैं हिंदी में, तो वो है किसकी वजह से, जंग से बचाने के लिए किया जाता है और वो जस्ते की परत चढ़ाई जाती है। देखिए अगला क्वेश्चन पूछा है कंप्यूटर का यूआरएल की फुल फॉर्म क्या है। तो देखिए रिसेंटली बिहार पुलिस के जो बिहार का एसआई का एग्जाम हुआ था, ठीक है, एसआई इन्फोर्समेंट इंफोर्समेंट इंफोर्समेंट डिपार्टमेंट का, इसमें यह सवाल पूछा गया था यूआरएल की फुल फॉर्म क्या है, और ये हमने आपको वहाँ भी बताया था कि यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर ये इसका फुल फॉर्म होता है। तो इस तरह के जितने भी फुल फॉर्म है, जैसे रैम का फुल फॉर्म क्या है, रोम का फुल फॉर्म क्या है, कंप्यूटर में सीपीयू का फुल फॉर्म क्या है, ठीक है, ये सारी चीज़ें, एएलयू है इसका फुल फॉर्म क्या है। तो कंप्यूटर से जितने भी रिलेटेड, जैसे वन जीबी में कितने बाइट होंगे, कितने एमबी होंगे, ये आपको याद रखना होगा, दस सौ चौबीस एम बी होता है मेगा बाइट। इस तरह से आपको हर चीज़ याद रखनी होगी। एक, एक एम बी के अंदर जो है कितने के बी होगा यानी किलो बाइट होगा, तो वो भी आपको याद रखना है, दस सौ चौबीस किलो बाइट। इस तरह से जो इसके यूनिट है, इसके अंदर क्या-क्या चीज़ें हैं, ये सब आपको याद रखना होगा। इस तरह के क्वेश्चंस को आप लगातार पढ़ते रहिए। आने वाले एग्जाम के लिए आप सभी को ढेर सारी शुभकामनाएं। वर्तमान में हमारे पास इतने ही प्रश्न थे जो हमारे पास शेयर किए गए। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। Thank you so much. आप सभी लोगों का वीडियो देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद।